सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। और कारक प्रकरण चल रहा है, हमने तृतीय विभक्ति तक अध्ययन कर लिया है। आज से हम चतुर्थी विभक्ति का अध्ययन कर शुरू कर रहे हैं। चतुर्थी विभक्ति, ठीक है। चतुर्थी विभक्ति, इसको संप्रदान कारक भी बोला जाता है। चलिए वो अगला विषय है। अब इसका हम पहला सूत्र ले लेते हैं कि चतुर्थी विभक्ति होती कैसे कैसे है, कहाँ कहाँ है। सूत्र है कर्मणा यम भी प्रेति स संप्रदानम। ठीक है, ध्यान से देख लेना। मैंने बताया कि कोई भी विभक्ति हो, चाहे वो प्रथमा रही हो या द्वितीय रही हो, तृतीया या जो चतुर्थी है, उसमें मात्र एक या दो जो सूत्र होते हैं, यदि हम आप उनको अच्छे से समझ लें तो मैं आपसे वादा करता हूं कि फिर उसमें गलतियों की संभावना बहुत कम हो जाती है। और जो चिन्ह हैं वो तो मुख्य ही है। मैंने बताया है, हमेशा बताया है कि चिन्हों के द्वारा हमने चिन्ह जो पढ़े थे वो को के लिए, यानी कि इसमें जो चतुर्थी में प्रयोग किया जाता है संप्रदान में को के लिए, ठीक है, ये चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो यहां कैसे प्रयोग होगा वो देखते हैं, थोड़ा इसका व्याख्या कर लेते हैं। कर्मणा, इसका मतलब है कर्म के द्वारा। चलो लिख लूं मैं इसको, है ना। कर्मणा यम अभिप्रेति सह, इसमें विसर्ग नहीं लगाए हैं मैंने, इसमें विसर्ग नहीं लगाएंगे और संधि के जरिए नहीं लगाएंगे। आगे हमारे समय में हम समझाएंगे कहाँ कहाँ विसर्ग लग सकते हैं, कहाँ कहाँ नहीं लगते। संप्रदानम, ठीक है। अब देखिए थोड़ी व्याख्या देख लीजिए, सब समझ में आ जाएगा। ये दो सूत्र जो बताऊंगा मैं आज, तीन, वो समझ लीजिए ये जड़ हैं। कर्मणा मानी कर्म के द्वारा, क्योंकि तृतीय विभक्ति का इसमें प्रयोग किया गया है। यम मानी जिसको, जिसकी, जिसकी कुछ भी कर लीजिए, यहां जिसकी प्रयोग करिए, क्योंकि हम जिसकी या जिसको दान देना चाहते हैं, जिसकी ओर जाते हैं, तो को या की दोनों ही प्रयोग कर लीजिए, ठीक है। अभिप्रेति यहां क्रिया है, इसका मतलब होता है अभि मतलब की ओर, है ना, जिसको विशेष रूप से या जिसकी ओर, तो यहां ओर विशेष रूप से जाए, ठीक है ना, जिसकी ओर विशेष रूप से जाए, सामान्य वह संप्रदान अर्थात उसकी संप्रदान संज्ञा होती है, ठीक है। अच्छा, संप्रदान होता क्या, थोड़ा सा इसको समझ लें। चलिए अब देखिए, थोड़ा संप्रदान के बारे में समझ लीजिए। ये संप्रदान है, इसका मतलब क्या होता है, यहां थोड़ा सा लिख दूं मैं, समसम्यक, ठीक है, समसम्यक दीयते प्रकर्षेण अस्मै इति संप्रदानम, ठीक है। सम सम्यक दीयते प्रकर्षेण अस्मै इति संप्रदानम, अर्थात किसी को कोई वस्तु दे दी जाए फिर उससे वापस न ली जाए, उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है। तो इस सूत्र के द्वारा जब किसी को विशेष रूप से कहा जाए कि इसको दान दिया जा रहा है, मतलब जिसको दिया जाए उसमें उसकी जो दान लेता है, लेने वाले की, अर्थात जिसको दान दिया जाता है उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है। अब संप्रदान संज्ञा होने पर चतुर्थी विभक्ति किस सूत्र से होती है, थोड़ा सा ध्यान दें तो समझ में आएगा। चतुर्थी संप्रदाने, है ना, अर्थात संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। एक और थोड़ी सी बात बताता चलूं, सरलतम विधि से संप्रदान यानी दा धातु से बना है ये, इसको देखो, सम और प्र, ये दो उपसर्ग लगे हुए हैं इसमें, और ये दा धातु है। तो यहां थोड़ा सा ध्यान दें, जब भी दा धातु आया देने के अर्थ में जो ले या जिसको दिया जाए उसकी संप्रदान संज्ञा होती है, उससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। बहुत सरल तरीके से ऐसे समझ सकते हैं। उदाहरण के तौर पर मैं समझाने का प्रयास करूंगा आपको। ब्राह्मण को गौ देता है। अब देखिए मैंने बताया ना दा धातु, दा धातु को याद रखिए देने के अर्थ में, दे किसको देते हैं? ब्राह्मण को। अगर हम चिन्ह का भी याद रखें को के लिए में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है दा के साथ में, ठीक है। तो यहाँ ब्राह्मण क्या हो गया? संप्रदान संज्ञा हो गई, संप्रदान संज्ञा से संप्रदान कारक हो गया और संप्रदान से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। तो क्या बन जाएगा? विप्राय गाम ददाति। तो ये बातें साफ होती चली जा रही हैं, उम्मीद है। एक दो इसके उदाहरण और दूं मैं जल्दी जल्दी, फिर आपको समझ में आ जाएंगी। दा धातु के साथ ही इसमें बहुत सारी, अगर तुम किताबें पढ़ोगे तो कंफ्यूजन का विषय है कि जो वस्तु दी दे करके ली ना जाए वापस, उसमें ही चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। लेकिन सारे निष्कर्ष पर सभी वैयाकरण एक ही मत हैं कि वस्तु मात्र देने से, देने मात्र में, जैसे कपड़े दे दिए जाते हैं प्रेस के लिए, तो वहां से बस कपड़े वापस भी आते हैं, तो वहां भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। मैं इसको बहुत सारे उदाहरण देने का प्रयास करूंगा जिससे बातें साफ होती चली जाएंगी, ठीक है। चलिए उदाहरण ले लेते हैं। छात्र को इनाम देता है, तो छात्र को इनाम देता है, तो दा देने के अर्थ में छात्र को के लिए, यानी चतुर्थी इसकी संप्रदान हो गया, संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा, तो छात्राय पारितोषिकम वितरति, ठीक है। तो यहां इनाम दे रहा है छात्र के लिए दिया जा रहा है, तो छात्र में लेने वाला कौन है? छात्र है। जो ले, याद रखना, जो चीजों को ग्रहण करे, जो ले, उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो छात्राय पारितोषिकम वितरति, बस। चलिए आगे चलते हैं। पिता को पत्र लिखता है। अब देखिए यहां तो ना दा धातु है ना कुछ प्रयोग किया गया है, लेकिन यहां चतुर्थी विभक्ति कैसे हो जाएगी? पत्र लिखता है किसके लिए? पिता को देने के लिए, पिता को मिल जाए, तो लेने वाले कौन है? पिता है। तो इसलिए यहां जनकाय चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। पत्रम लिखति, ठीक है ना, पिता के लिए पत्र लिखता है या पिता को देने के लिए पत्र लिखता है, तो इसकी संप्रदान संज्ञा हुई कर्मणा एवं प्रति संप्रदान सूत्र से, और चतुर्थी संप्रदान है इस सूत्र से इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया गया। दोनों को समझ लेना, ये संज्ञा विधायक सूत्र है, अर्थात इससे संज्ञा होती है संप्रदान, और वो चतुर्थी विभक्ति का विधान करता है कि संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। चलिए और देखते हैं हम, गुरुजी के लिए फल लाता है, ठीक है, तो फल लाना यानी कि लाना देने से संबंध नहीं रहा इसका, लेकिन गुरुजी लेने वाले हैं यहाँ, फल कौन लेगा वो मुख्य रूप है। ये देखिए गुरुजी फल लेंगे, ठीक है ना, फल कोई लाता है किसके लिए, गुरुजी के लिए, तो गुरुजी को देता है ला करके। थोड़ा अर्थ भी इसको गहराई से समझना क्योंकि इसमें गलतियां होने की संभावना रहती है, लेकिन यहाँ को के लिए अगर चिन्ह से प्रयोग करेंगे तो बहुत ही आसानी से ये हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा इसमें, गुरवे फलम आनयति, ठीक। चलिए, तो उम्मीद है ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, और इसमें मुझे अब मुझे नहीं लगता कुछ इसमें समझाने के लिए बचा है। याद रखना, जब भी कोई चीज किसी को विशेष रूप से देखा जाए कि इसको देनी है, बस देने के अर्थ में ही इसमें प्रयोग कर ली जाती है। तो मैं एक अगला सूत्र लेता हूं इसमें, यहां कर्मणा यह प्रति संप्रदान था, तो इसके लिए एक और है क्रियया अपि, क्रिया अपि अभिप्रीति सा संप्रदान, ये वार्तिक है। मैंने आपको बताया था वार्तिक के बारे में कई बार। अब थोड़ा सा इस पर ध्यान दें, वहां कर्म के द्वारा यानी कि दान रूपी जो कर्म था उसके द्वारा संप्रदान संज्ञा हो रही थी, यहां क्रिया के द्वारा अर्थात क्रिया करके कोई व्यक्ति, क्रिया के द्वारा कोई व्यक्ति किसी को अपने अनुकूल बनाता है उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। जिसको अनुकूल बनाता है, याद रखना थोड़ा सा, जिसको अनुकूल बनाता है, है ना, अपने अनुकूल बनाता है जिसको, उसकी संप्रदान संज्ञा होती है, उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। यहां थोड़ी सी बात और समझने की है कि कोई कर्ता जो होता है वो अपने अनुकूल कब बनाता है। जैसे कोई विद्यार्थी से किसी गुरु ने कहा कि आप चलिए झाड़ू लगाइए, परंतु विद्यार्थी जो हैं, शिष्य जो हैं, वो झाड़ू ना लगा रहे हैं, तो गुरु जाकर के स्वयं झाड़ू लगाने लगे, तो वो क्रिया हो गई। झाड़ू लगाना एक तरह से क्रिया है, और जो क्रिया की जा रही है किसको अनुकूल करने के लिए, विद्यार्थियों से अर्थात शिष्यों से झाड़ू लगवाने के लिए वो क्रिया की जा रही है। तो क्रिया के द्वारा, याद रखना, क्रिया के द्वारा जिनको अनुकूल किया जा रहा है, विद्यार्थियों को अनुकूल किया जा रहा है, अर्थात आप भी झाड़ू लगाएं, तो वहां अनुकूल होने पर उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी और चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। उदाहरण देखेंगे तो बातें साफ होती चली जाएंगी। चलो चलिए हम इसी का एक उदाहरण देख लेते हैं। ठीक है, गुरु शिष्य के लिए झाड़ू लगाता है। ठीक है, अब यहां थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बातें साफ होती चली जाएंगी। गुरु झाड़ू लगाता है, ठीक है, झाड़ू लगाता है किसके लिए, शिष्य के लिए। या थोड़ा सा ध्यान देंगे, शिष्य के लिए गुरु जो है शिष्य के लिए झाड़ू लगाता है। इसका ये अर्थ इसमें समझ में नहीं आ रहा है, इसको दूसरी तरीके से समझेंगे तो साफ हो जाएगा। गुरु ने, मैंने बताया था इसके बारे में, जब शिष्य से कहा कि झाड़ू लगाइए तो वो अनमना मंद करके चल दिए, तो गुरु ने उठाई झाड़ू और स्वयं वो लाना लगाने लगे। उनको देख करके शिष्य झाड़ू लगाने के लिए अनुकूल हो गए, अर्थात उनको मना लिया एक तरह से। तो शिष्य यहां क्रिया के द्वारा, गुरु ने क्रिया करी और शिष्य उसके अनुकूल हो गए, इसलिए इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। इसकी कौन सी संप्रदान संज्ञा हो गई, वार्तिक से, इससे वार्तिक से संप्रदान संज्ञा हो गई और चतुर्थी संप्रदान से इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हो जाएगा। तो देख ले हैं, गुरुः शिष्येभ्यः मार्जनम करोति। ठीक, उम्मीद है सही समझ में आ गई होगी। चलिए हम एक बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण है उसको ले लेते हैं।
चलिए हम एक बहुत ही प्रसिद्ध है वाक्य उसको देख लेते हैं, पत्ते शेते, ठीक है ना। यहां थोड़ी सी बातें समझाऊंगा मैं आपको। इस क्रियायापि यम भी प्रेति स संप्रदानम, इसके अंतर्गत इसका उदाहरण बहुत ही ज्यादा दिया जाता है। पति के लिए सोती है, इसका ये अर्थ है, ठीक है, या पति के उद्देश्य के लिए सोती है। अब यहां थोड़ा सा इस अनुवाद को देख करके भ्रमात्मक तथ्य फैल गया है, और जब हम बीएड करते थे उस समय भी कुछ मित्रों ने इसके बारे में थोड़ा सा भद्दा सा बोला था, तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको एक छोटी सी कहानी सी, मतलब मैं जो भी वाक्य बना रहा हूं यहाँ पर, आप ये ध्यान में रखें कि उसकी जो व्याख्या है वो कहीं भी नहीं है, बस मैंने अपने आप से बनाने का प्रयास किया है और आप हमसे अच्छी भी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पति के लिए सोती है, सोने पर थोड़ा ध्यान देंगे तो बातें साफ होती चली जाएंगी। सोने की जो क्रिया है अनुकूल बनाना है पति के लिए, ठीक है। पत्नी पूरे दिन काम करके थक चुकी है, जब वो सोने जाती है तो पति अपनी बाहर की बातों को, पूरे दिन की जो उसकी दिनचर्या होती है उसको अपने पति से शेयर करना चाहता है, उससे बातों को बताना चाहता है कि सुबह से शाम तक क्या-क्या हुआ, और कुछ घर की समस्याएं हैं, कुछ बाहर की समस्याएं हैं, कुछ भविष्य के प्लान हैं, कार्यक्रम है कुछ, उनको बारे में बताना चाहता है। लेकिन पत्नी को नींद आ रही है, अब वो पति से कह नहीं सकती। इस शिष्टाचार वश यहाँ पर पति ने, पत्नी जो है पति से कह नहीं सकती कि आप सो जाइए, मुझे नींद आ रही है। तो उसको क्या करना है, उस सोने का बहाना करती है पत्नी जो है, वो सोने का बहाना करती है, जैसे सोने के लिए खर्राटे लेना या बहुत सारी क्रियाएं होती हैं सोने की, इस तरह से बहाना करती है। तो पति को आभास होता है कि पत्नी को नींद आ रही है या पत्नी सो गई है, तो वो भी सोने के लिए अनुकूल हो जाता है, ठीक है। इसलिए यहां पति जब अनुकूल हो गया, कर्ता जिसको अनुकूल बनाता है, यहां इसकी जो पत्नी है वो अनुकूल बना रही है पति को सोने के लिए, इसलिए यहां चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है, ठीक है। उम्मीद है ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आपके, क्योंकि मैंने वाक्यों को सिर्फ बताने का प्रयास किया है और आप भी इसमें प्रयोग कर सकते हैं। चलिए हम अगले उदाहरण पर चलते हैं।
माता शिशु के लिए दूध पीती है। ठीक है, ये जो उदाहरण है ये तो व्यवहारिक बातें हैं, लगभग सभी जानते हैं कि जब छोटा बच्चा होता है उसको दूध पिलाया जाता है तो बच्चे क्या है दूध से थोड़ी सी चिढ़ मानते हैं और वो पीना नहीं चाहते, भाग जाते हैं। तो माँ उनको अनुकूल बनाने के लिए, हाँ थोड़ा ध्यान देंगे तो बात साफ होती चली जाएंगी, यानी कि बच्चे के लिए, बच्चे को अनुकूल बनाने के लिए वो दूध पीती है, है ना। जब माँ देखती है कि दूध नहीं पी रहा है तो वो दूध की जो कटोरी है या कोई और पात्र है जिससे दूध पिलाया जा रहा है बच्चे को, उसको अपने मुंह तक लाती है और कहती है अगर तुम नहीं पियोगे तो मैं इसको पी जाऊंगी। तो बच्चे को थोड़ा सा डर लगता है और भ्रम होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि मम्मी ही दूध पी ले, माँ ही दूध पी जाए, तो अनुकूल होता है पीने के लिए, बच्चा फिर दूध पी लेता है। माता ने दूध पीने का बहाना किया, क्रिया की बच्चे को अनुकूल करने के लिए। जब बच्चा अनुकूल हो गया तो इस सूत्र के द्वारा, क्योंकि अनुकूल होते ही संप्रदान संज्ञा कर देता है और इस सूत्र से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। माता शिशवे पयः पिबति। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। मैंने बताया था कहानियां हैं एक तरह से, बाकी को समझाने के आप भी बात अच्छे से समझा सकते हैं। अगले उदाहरण लेंगे दो और। देखिए, मित्र के लिए बैठता है, यहां पर भी बाकी को समझाने का प्रयास करूंगा। मान लीजिए दो मित्र हैं और रास्ते पर चल रहे हैं और कुछ विशेष बातें कर रहे हैं। चलते चलते कुछ समय बाद उसका ये जो दोनों मित्रों में से कोई एक मित्र होता है उसको थकान महसूस होने लगती है। तो पहले मित्र जो होता है उसको महसूस होता है कि मित्र को कुछ थकान महसूस हो रही है। तो मित्र के लिए यहां थोड़ा ध्यान दें, जो प्रथम मित्र है उसने अपने मित्र को देखा कि थका हुआ महसूस कर रहा है ये, तो उसके लिए वो कहीं एक जगह चुन करके वहीं बैठ जाता है। उसको देखता है बैठते हुए तो दूसरा मित्र जो थक चुका है वो भी वहीं पर बैठ जाता है। तो बैठने की जो क्रिया है पहली, वो मित्र प्रथम ने की है दूसरे मित्र को अनुकूल करने के लिए कि मुझे देख करके ये भी बैठ जाएगा, क्योंकि मित्रों में बड़ी शिष्टाचार होता है, एक बैठना नहीं चाहता दूसरे मित्र के लिए, चाहे थोड़ा सा उसको कष्ट हो जाए।
तो यहां अनुकूल जो मित्र है इससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हो जाएगा, क्योंकि इससे संप्रदान संज्ञा हो जाएगी इसकी और चतुर्थी संप्रदान से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो मित्राय तिष्ठति। मैं अपनी तरफ से इन वाक्यों को समझाने का प्रयास कर रहा हूं और अगर आप इसको देखेंगे तो आप और अच्छे से इसको बनाने का प्रयास कर सकते हैं और कर भी लेंगे। बहुत से कुछ होते हैं जो बहुत अच्छे से बात वाक्य बना लेते हैं और उनको समझा भी लेते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं आपको थोड़ी सी बातें समझ में आ रही होंगी। ठीक है, चलिए एक उदाहरण और देखेंगे हम। युद्ध के लिए तैयार होता है। युद्ध करने के लिए यहां तैयार होना युद्ध अनुकूल नहीं है, लेकिन यहां क्रिया के लिए क्रिया की जा रही है, युद्ध करने के लिए जा रहा है, उसके लिए तैयार हो रहा है, तो यहां युद्ध के लिए, ठीक है, यहां पर भी इसमें चतुर्थी का प्रयोग कर लिया जाएगा। युद्धाय सन्नहते। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है समझाने का, क्योंकि ये थोड़ा सा इसमें समझने में थोड़ी दिक्कत होती है। मैंने भी एक बार दो बार पढ़ा था, समझ में नहीं आया था, दो तीन बार मैंने जब पढ़ा इसको तब अच्छे से समझ में आया और मैंने अपना पूरा प्रयास किया है। फिर भी इसमें कहीं कोई समस्या हो, आपको कोई दिक्कत हो तो मुझे कमेंट में अवश्य कमेंट करना, जिससे कि मुझे पता चले कि मैं शायद समझाने में कितना सक्षम हो पाया हूं। इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जो समझाने में कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाती है, तो उसको बहुत सारी बातें समझने से समझ में आती हैं। ठीक है, तो आज चतुर्थी विभक्ति के हमने दो तीन सूत्र समझाने का प्रयास किया। आज इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।